जिके नेक्स्ट विग बहुत एक एक्साइटिंग वीक होने वाला है हम सभी के लिए क्योंकि Samsung लॉंच करने वाला है 27th of February को Samsung Galaxy M30 और Realme भी लॉंच करने वाला है Realme 3 4th of March को अभी 28th of February को प्रेड़ी भारत में लॉंच करने वाला है Redmi Note 7 पर Redmi Note 7 Pro का क्या हुआ क्योंकि हम में से बहुत सारे लोग बेशबरी से इंतजार करें है Redmi Note 7 Pro को लेकर अब कब ये लॉंच होगा और स्पेशली भारत में कब आएगा अभी देखे इसी समय Redmi Note 7 Pro को लेकर बहुत एक अच्छ एक्साइटिंग नियूज आ चुका है और वो भी खुद Redmi का जो CEO है Mr. Liu A.B. उनके तरफ से उन्होंने खुला सा कर दिया है कुछ चीजों का यानि Redmi Note 7 Pro कब लॉंच होगा यानि launch date कौन से प्राइस में Redmi Note 7 Pro लॉंच होगा और इसका confirm specification क्या होने वाला है ये सब कुछ आपको बताऊंगा यानि इसका launch date भी बताऊंगा इसका specifications भी बताऊंगा और क्या price होगा इसका ये भी आपको बताऊंगा सब confirm देख ते रहे ये वीडियो बाइद वे निया नाम है शुमोन आप देख रहे हो gadgets वाला दैट वींग से निग चलून अब आएगा भारत में और इसी समय हम ये भी इंतशार करें Redmi Note 7 Pro का price क्या होगा तो चलिए जो Redmi का CEO है Mr. Liu Weaving उन्होंने एक micro lab website जो है वीबो इम पे भाई confirm कर दिया है कुछ चीजों के बारे में जो Redmi Note 7 Pro से जुरा होगा है जैसे Redmi Note 7 Pro का launch date जैसे Redmi Note 7 Pro का उन्हों से प्राइसेंड में आएगा जैसे इसका स्पीक्स क्या रहेगा तो चलिए पहले बात करते है Redmi Note 7 Pro लॉंच कब होगा देखे उन्होंने कहा दिया है यानि The CEO of Redmi Mr. Liu Weaving ने कहा दिया है Redmi Note 7 Pro लॉंच होने वाला है next week यानि 28th of February को यान पर question आके रुपता है भारत में कब आएगा देखे मेरा मानना ये है साइद संभाबना बहुत जादा है Redmi Note 7 Pro आपको 28th of February को इंडिया में भी देखने को मिल सकता है अब ऐसा क्यों देखे Redmi Note 5 जब आया था तब Redmi Note 5 और Redmi Note 5 Pro बाइग ग्लोबली लाँच हो आगा भारत में और एकी दिन आपको Redmi Note 5 भी देखने को मिल गया था Redmi Note 5 Pro भी देखने को मिला था तो इस बार भी ये हो सकता है Redmi Note 7 28th of February को इंडिया में लाँच हो रहा है उसी समय Redmi Note 7 Pro ग्लोबली लाँच हो सकता है और आपको उसी दिन भारत में भी देखने को मिल सकता है संभाबना बहुत ज़ादा है चलिए आप बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में बहुत सरा ल्यूमर सारा था कि बाइग 15,000 के अंदर आएगा Redmi Note 7 Pro पर उन्होंने ये भी कंफर्म कर दिया है Redmi Note 7 Pro का जो बेस वेरियंट होगा स्टार्टिंग प्राइस वो चाइना इवान होगा 2000 2000 चाइना इवान को इंडियन प्राइस में कंवर्ट करते हो तो इसका प्राइस लगबग होता है 21,000 अब 21,000 क्या इस फोन का प्राइस होगा Redmi Note 7 Pro का या भारत में या आपको 15,000 में देखने को मिलेगा जो बेस वेरियंट देखते हैं जब लॉंच होगा तब सभी खुला सा हो जाएगा चले अब स्पेसिविकेशन देखे रेटबी Note 7 Pro का जो स्पेक्स निकल के आया है वो कुछ इस तरह का अगर डिजाइन और बिल्ट क्वाल्टी के बारे में यहाँ पे बात करूँ तो आपको पीछे में ग्लास बॉडी देखने को मिलता है यानि ग्लास डिजाइन ग्राइन कलर के साथ ही आएगा साथ में यह बहुत ही ग्लॉसी फिनिशिंग के साथ आएगा तो काफी अच्चा हुने वारा है इसका जो डिजाइन और ग्राइन कलर यानि ट्वाइन कलर सापको देखने को मिल जाएगा अभी अगर मैं यहाँ पे बात करूँ इसके डिस्प्ले के बारे में तो डेट भी नोट सेवेट प्रो में आपको 6.3 इंचेस का फुल एजडी प्लास फुल व्यू डिस्प्ले मिलेगा 19 इस्टू 5 इस्टू 9 असपेक प्रेशयों के याएगा उपर में आपको एक वाटर डॉप नॉच मिलेगा 2.5D का काफ ग्लास मिलेगा साथ में कॉंडिंग ग्लास का प्रोटेक्शन भी मिलेगा इसमें से एक होगा 4GB RAM और 64GB ROM के साथ दूसरा 6GB RAM और 64GB ROM वैरियन के साथ और तीसरा होगा 6GB RAM और 120GB ROM के साथ अब इस फोर्ड में आपको डूवल सीम का सपोर्ट भी मिल जाएगा डूवल 4G बोल्टी का सपोर्ट भी मिल जाएगा और आउट अप दा बॉक्स निटिव वीडियो कालिंग का ओप्शन भी मिल जाएगा अब इस प्रोसेसर देखे रेट भी नोट 7 प्रो में आपको क्वालक्रम स्नापड़कन 675 प्रोईसर मिलेगा जो एक ओक्टा कोड बेस्ट है साथ में ये 11 नानोमीटर फिल्फिट टिक्नोलोजी पे बाई आधरित है साथ में आपको अड्वी नो 612 का जीप्यू भी मिलेगा यानि गेमिंग एक्स्प्रियंस काफी अच्छा होगा हीटिंग हीसू नहीं होगा क्योंकि ये बहुत ही बैलांस्ट प्राइसर है और ये प्राइसर एयाई फीचर्स को भी सपोर्ट करता है अब बात करते हैं यहाँ पर इस फोन का सबसे हाइलाइट फीचर यानि इसका कैमरा अब Redmi Note 7 Pro में आपको 48MP का प्राइमरी कैमरा मिलेगा पीछे में एप 1.8 अपर्चर के साथ जिसमें आपको Sony IMX586 सेंसर मिलेगा काफी अच्छा हैं और जो दूसरा कैमरा वो डिप्ट सेंसर के लिए यहाँ पी उस किया गया है और वो है 5MP का A2.4 अपर्चर के साथ आपको यहाँ पे 4K वीडियो रेकॉर्डिंग का उप्शन मिलेगा EIS मिलेगा साथ में सामने में आपको सेलफी के लिए 20MP का कैमरा विलेगा यानि 20MP का कैमरा और इन डिस्प्ले आपको फ्लैस भी मिलेगा अब अगर मैं यहाँ पे कुछ सेंसर की बात करूँ तो Redmi Note 7 Pro में आपको सब कुछ मिल जाएगा सब सेंसर स्पेसली जाइरोस्कोप, ग्राविडी सेंसर, हॉल सेंसर, मैगनेट इमिटर सब मिल जाएगा साथ में फिंगरपीं सेंसर भी आपको मिल जाएगा साथ में यहाँ पे आपको फिस अनलॉक का फीचर भी मिलेगा जो AI-based से होगा अब यह इस फोन का बैटरी अब Redmi Note 7 Pro में आपको 4000 इमिज का बैटरी मिलेगा साथ में USB Type-C भी मिलेगा और Fast Charge याणि Quick Charge 4.0 को यह सपोर्ट करता है साथ में अगर मैं Operating System के बाद करूँ तो यहाँ पे आपको Out of the Box Android Pie याणि Android 9 मिलेगा और MIUI 10 भी आपको यहाँ पे मिलेगा याणि MIUI 10 के साथ आपको काफी सारा फीचर मिल जाएगा तो यह था इस फोन का एक तुरंत Confirm Specification अब यह देखने के बात है कि 28th of February को Xiaomi या Redmi Redmi Note 7 के साथ Redmi Note 7 Pro को भारत में लांच करता है या नहीं मैं तो यही द्वा करता हूँ बाई कर दो जैसा आप Redmi Note 5 के साथ Redmi Note 5 Pro को लांच किया था अगर यह आप करते हो तो यह आपके लिए भी बैतर होगा और हम सभी के लिए भी बैतर होगा वीडियो अगर आपको पसंदा रहा है मेरा स्टाइल आपको अगर आप पसंदा रहा है तो प्रीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल को साथ में नोटिफिकेशन मेरे को ज़रूर पूस कीजिएगा इससे आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन और आपडेट मिलतर आएगा अभी आज के लिए इतना ही और बहुत जल आ जाओगा और एक नया वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद